नमस्कार साथियों, 4 जनवरी को देश और दुनिया में कई ऐसी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई जो इतिहास के पन्नों में दर्ज हो चुकी हैं। तो चलिए जानते हैं 4 जनवरी से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण ऐतिहासिक घटनाओं को। आज ही के दिन सन 1906 में कोलकाता में स्थित विक्टोरिया मेमोरियल का शिलान्यास ब्रिटेन के राजा जॉर्ज पंचम ने किया था। और जब 1901 में ब्रिटेन की रानी विक्टोरिया की मृत्यु हो जाती है, तब भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड कर्जन ने पहली बार ये सुझाव दिया था कि एक स्मारक बनाया जाना चाहिए और बाद में 1906 से 1921 तक निर्माण कार्य चलता है और 1921 को विक्टोरिया मेमोरियल को आम नागरिकों के लिए खोल दिया जाता है। आज ही के दिन सन 1948 में म्यांमार को ब्रिटेन से स्वतंत्रता मिली थी और पहले म्यांमार को बर्मा नाम से जाना जाता था और सन उन्नीस सौ नवासी में बर्मा का नाम म्यांमार कर दिया गया और वर्तमान में इसकी राजधानी नेपिडा है, लेकिन पहले इसकी राजधानी रंगून हुआ करती थी और अब हम रंगून को भी यंगून नाम से जानते हैं, जो कि यहाँ का सबसे बड़ा शहर भी है। आज ही के दिन सन उन्नीस सौ अंठावन में रसिया द्वारा छोड़ा गया दुनिया का पहला आर्टिफिशियल सैटेलाइट स्पुतनिक 1 पृथ्वी के एटमॉस्फेयर पर दोबारा आ गिरा था। आज ही के दिन सन 2010 में दुबई में स्थित दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा को आम नागरिकों के लिए खोल दिया गया था और इसकी कुल हाइट है 828 मीटर और इसका निर्माण कार्य सन 2004 में शुरू हुआ था और मात्र 5 साल के अंदर ही सन 2009 में यह बनकर तैयार भी हो गई थी।